बच्चों को मेरा नमस्कार, mk education channel में आपका स्वागत है। आइए बच्चों, लर्निंग आउटकम पर आधारित लर्निंग गिफ्ट सामग्री के अंतर्गत हिंदी विषय कक्षा पाँचवीं कक्षा चौथी की महत्वपूर्ण वर्कशीटों को हल करेंगे। ब्रिज कोर्स की ये पुस्तक है। वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आज हम पाठ आठ द्वार द्वार चमकी दिवाली के अंतर्गत इस कविता के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर कंप्लीट करते हैं। आइए एक बार हम इसे पढ़ते हैं। जगमग जगमग दिए जल उठे, द्वार द्वार चमकी दिवाली, खील बटा से बाट रही है अम्मा सबको भर भर थाली। झूम झूम कर हंसते गाते, दौड़ दौड़ कर दीप जलाते, भर भर कर फुलझड़ी खिलौने बच्चे बाजारों से लाते। अन्नू बन्नू सीता गीता नाच रहे दे देकर ताली, द्वार द्वार चमकी दिवाली, गली गली में चहल पहल है, मचा हुआ है धूम धड़ाका, लिए मिठाई कोई आता कोई लाता बम फटाका, ऐसी सजी दीप मालाएं जैसे हो फूलों की डोली, द्वार द्वार चमकी दिवाली। अब अभ्यास देखते हैं। खालिस्तान जो छूटे हुए आ रहे हैं उनको हमें कंप्लीट करना है। जैसे हमने भरा है, जगमग जगमग दिए जल उठे, द्वार द्वार चमकी दिवाली, खील बतासे बाट रही है अम्मा सबको भर भर, यहाँ पे आ जाएगा थाली। फिर यहाँ पे आएगा झूम झूम कर गाते, दौड़ दौड़ कर दीप जलाते, भर भर कर फूल झड़ी खिलौने बच्चे बाजारों से लाते। अगला प्रश्न है, उपयुक्त कविता में छूटे हुए शब्दों को भरिए। तो हमने यहाँ पे शब्दों को भर दिया है। अब है भरे हुए शब्दों में तुकांत शब्दों को एवं पुनरावर्ती शब्दों को छांट कर लिखिए। तो पुनरावर्ती शब्द जैसे जो बार बार आ रहे हैं, भर भर, दौड़ दौड़, जगमग, द्वार द्वार और झुम झुम। और तुकांत शब्द जैसे गाते जाते, दिवाली, थाली, अन्नू बन्नू, सीता गीता, चहल पहल हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पुनरावर्ती शब्द किसे कहते हैं? तो वे शब्द जो बार बार आते हैं उन्हें पुनरावर्ती शब्द कहते हैं, जैसे भर भर, दौड़ दौड़। अगला चित्र हम देख रहे हैं, चित्रों में देखिए और लिखिए। यह चित्र रतनपुर का दिखाई दे रहा है। यहाँ पे डाकघर दिखाई दे रहे हैं, फल सब्जियां, बच्चे खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं, मन्नू दिखाई दे रही है, पाठशाला दिखाई दे रहे हैं, ट्रक दिखाई दे रहे हैं, वाहन दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे पशु चिकित्सालय भी हमें दिखाई दे रहा है। अगला प्रश्न है, पशु पक्षी व्यक्तियों के नाम तो चिड़िया, कुत्ता, मन्नू, औरत हो जाएगा यहाँ, लड़का और ही हो जाएगा बच्चे। वस्तुओं के नाम ट्रक, जीप, बस, भिंडी, गाजर, फल और जूता। स्थान के नाम हो जाएंगे डाकघर और पाठशाला। तो यहीं से हमें समस्त प्रश्नों के उत्तरों को बताना है। अगला है वर्क पहेली बताना है आपको। यहाँ पे संज्ञा, सर्वनाम और विराम चिन्ह की पहचान करना है। तो जैसे मैं हो जाएगा सर्वनाम, गाय हो जाएगी संज्ञा, उसने हो जाएगा सर्वनाम, पूर्ण विराम चिन्ह हो जाएगा, राम हो जाएगा संज्ञा, उनके हो जाएगा सर्वनाम, शेर हो जाएगा संज्ञा, प्रश्नवाचक चिन्ह, मुझे हो जाएगा संज्ञा सर्वनाम, मधु हो जाएगा संज्ञा, राम हो जाएगा संज्ञा, शेर हो जाएगी संज्ञा, अल्प विराम ये हो जाएंगे हमारे चिन्ह और राम हो जाएगा संज्ञा। अब देखते हैं बच्चों, संज्ञा के स्थान पे हमने गाय, राम, शेर और मधु लिख दिया। सर्वनाम के स्थान पे मुझे, उसने, उनके, उनके, मैं और वह हो जाएगा। पूर्ण विराम, विराम चिन्ह में पूर्ण विराम, प्रश्नवाचक चिन्ह और अल्प विराम हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगली वर्कशीट दी गई है। श्रवण कुमार अयोध्या राज के रहने वाले थे। उनके पिता का नाम शांतनु तथा माता का नाम भागवती था। दोनों व्रत और नैतिक थे। श्रवण कुमार उनके इकलौता पुत्र था। वह अपने पिता की खूब सेवा करता। वह प्रतिदिन रात्रि में उन्हें सुलाकर ही स्वयं सोता। अब हम देख रहे हैं संज्ञा और सर्वनाम यहाँ से छाटना है। तो श्रवण कुमार, भागवती, श्रवण कुमार, शांतनु, ये हो जाएंगी हमारी संज्ञा और वह, उसके, उनके, ये हो जाएगा सर्वनाम। अगला प्रश्न है, प्रश्न अभ्यास पाँच। स्वामी जी प्यारे बच्चों बताओ कि श्री राम कौन थे? सभी बच्चे श्री राम अयोध्या के राजा थे। अनुच्छेद में पूर्ण विराम में उचित विराम चिन्हों का उपयोग करते हुए लिखिए। तो हमने लिखा है राजा दशरथ अयोध्या के रहने वाले थे। उनके पुत्र का नाम श्री राम था। वे श्री राम से बहुत प्यार करते थे। यहाँ पे अल्पविराम, यहाँ पे पूर्ण विराम आ जाएगा। फिर है श्री राम को बारह वर्ष का वनवास हुआ, पूर्ण विराम। क्या आप कभी अयोध्या गए हो? प्रश्नवाचक चिन्ह भी यहाँ पे बन जाएगा। आशा है वीडियो आपको अवश्य पसंद आया होगा। पहली बार आपने इस वीडियो को देखा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाली ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। कमेंट्स बॉक्स में आपके सुझाव अवश्य बताइए। धन्यवाद।